हेलो दोस्तों, मैं Rupashree और हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे माहली जनजाति के बारे में। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें और चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के रख ले। माहली जनजाति शिल्पी जनजाति है। ये बांस की कला में निपुण होते हैं। बांस की टोकरियाँ बनाना और ढोल बजाना इनका पेशा है। माहली झारखंड में पाए जाने वाले द्रविड़ मूल की जनजाति है। इनकी भाषा सादरी और हिंदी है। ये जनजाति मुख्य रूप से हमारे झारखंड राज्य के लोहरदगा, गुमला, रांची, सिंहभूम, हजारीबाग, धनबाद एवं संथाल परगना के क्षेत्र में पाए जाते हैं। यह जनजाति का संबंध प्रोटो आस्ट्रेलायड प्रजाति से है और इनमें बी रक्त समूह की प्रधानता पाई जाती है। माहली जनजाति पांच उपजातियों में विभाजित है: बांसफोर माहली, पातर माहली, तांती माहली, मुंडा माहली और सुलूखे माहली। बांसफोर माहली का व्यवसाय है टोकरी बनाना। तांती माहली का कार्य है वस्तुओं को ढोना। पातर माहली का काम है टोकरी बनाना और खेती करना। मुंडा माहली का काम है कृषि करना और सुलूखे माहली का काम भी है कृषि करना। माहली समाज में परिवार का आधार पितृसत्तात्मक होता है और इनके परिवार में माता पिता एवं अविवाहित बच्चे होते हैं। माहली समाज में भी तलाक और विधवा दोनों का प्रचलन है। तलाक के लिए पंचायत की अनुमति की आवश्यकता होती है। माहली समाज में समान गोत्र में विवाह की मनाही होती है। इनके कुछ प्रमुख गोत्र है डुंगरी, हांसदा, हेम्ब्रम, चारबर, भिलकी, तिर्की, केरकेट्टा आदि। इनके समाज में विवाह के दो प्रकार प्रचलन है। एक है राजी खुशी विवाह और दूसरा है गोलट विवाह। माहली लोगों का सर्वोच्च देवता होता है सुरजी देवी। सुरजी पूजा बैसाख महीना में जाहेर थान में किया जाता है। महिलाएं भी इस पूजा में शामिल होती है। यह पूजा प्रत्येक माहली गांव में बारह वर्षों के पश्चात होता है और यह पूजा ग्रामीणों के कल्याण के लिए होता है। इसके अतिरिक्त ये ग्राम देव, दीवार देव, पितर देव, बुरु देव, वन देव आदि की भी पूजा करते हैं। इनका धार्मिक गुरु पाहन होता है, जिनको बैगा भी कहा जाता है। भादों के महीने में मनसा पूजा भी की जाती है। इसके अतिरिक्त माहली लोग कर्मा, सोहराई, सरहुल, नवाखानी आदि त्यौहार भी मनाते हैं। इस जनजाति के द्वारा अपने पुरखों के लिए भी एक पूजा की जाती है, जिसको कहा जाता है गोड़म साकी। इसको बूढ़ा बूढ़ी पर्व भी कहा जाता है। प्रतियोगिता परीक्षा में इस जनजाति से जो क्वेश्चन पूछा जाता है अधिकतर वो है, झारखंड की शिल्पी जनजाति कौन सी है? तो इसका आंसर हो जाएगा माहली जनजाति। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दे और चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के रख ले। Thank you.